वाड़ी में एक वृद्धा से घर में घुसकर मंगलवार की रात को रेप किए जाने का मामला सामने आया है। देर रात दिन तक पुलिस मामले की जांच में जुटी थी। पीड़ित पैंसठ वर्षीय वृद्धा अकेली रहती है। उसका बेटा खापरखेड़ा में रहता है। वृद्धा सोमवार की रात घर में सोई थी। देर रात दो से तीन लोग वृद्धा के घर आए। उन्होंने वृद्धा को चाकू की नोक पर धमकाया। इसके बाद उसे एक आरोपी ने शारीरिक संबंध बनाए। निर्जन परिसर तथा रात का वक्त होने से महिला आरोपियों को विरोध भी नहीं कर पाई। मंगलवार सुबह वृद्धा ने परिसर के लोगों को इसकी जानकारी दी थी, जिसके बाद पुलिस को बताया गया। घटना का पता चलते ही वाड़ी पुलिस हरकत में आई। अपर आयुक्त नवीन चंद्र रेड्डी, डीसीपी लोहित मतानी, वाड़ी के पीआई ललित तोड़ा से थाने पहुंचे। पुलिस टीम को आरोपियों की खोजबीन में रवाना किया। बताया जाता है कि इसके पहले भी महिला पर एक ट्रक चालक ने जबरदस्ती करने का प्रयास किया था। उस दौरान ट्रक चालक की लोगों ने धुनाई भी की थी, परंतु महिला को घटना याद नहीं होने से पुलिस एक दिशा में कार्य नहीं कर पा रही है। आगे क्या होगा इसकी ओर सबका ध्यान लगा हुआ है। देर रात दिन तक पुलिस मामले की जांच में जुटी है। BCN news के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।